हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स बात करेंगे crypto market news के ऊपर, जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज लगेगी सबको बारी बारी से कवर करते चलेंगे। तो वीडियो पसंद आने पर फ्रेंड्स लाइक जरूर करना, चैनल पर तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कर देना। तो चलो फ्रेंड्स वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स बात करें सबसे पहले वाले न्यूज़ के ऊपर में, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो जो यूएस के लॉ मेकर्स हैं वो किस चीज़ के लिए बोलते हैं, तो वो बोलते हैं कि अब जो यहाँ पे है बहुत ज़्यादा निगरानी रखने की ज़रूरत है किस चीज़ पे, तो cryptocurrency के जो इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट्स हैं, जैसे कि आपको पता है कि जो cryptocurrency की माइनिंग होती है उससे इन्वायरमेंटल इफेक्ट है या उसकी कुछ इम्पैक्ट जो है पड़ती है, बाकी किसी चीज़ के तो खासा नहीं है। तो चलो फ्रेंड्स अब आते हैं माइनिंग रिलेटेड यहाँ पे जो भी अपडेट है इसको देखते हैं। तो यहाँ पे देख लो कि यहाँ पे बोला जा रहा है कि ट्वेंटी थ्री यूएस लॉ मेकर्स, मतलब तेईस कुल मिला के जो यूएस के लॉ मेकर्स है उन्होंने बोला कि यूएस की जो इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी है, जैसे कि ईपीए जिसे बोलते हैं, कि वो क्या करे तो अपनी जो oversight crypto currency environmental impacts है ना, मतलब कि निगरानी जो है उसको बढ़ा दे, मतलब उसको और ज़्यादा निगरानी करे cryptocurrency के जो भी पर्यावरण पे जो इम्पैक्ट पड़ सकते हैं, प्रभाव पड़ सकते हैं, उसको पहले से ज़्यादा जो है इंक्रीज करे। तो यहाँ पे है कि इनका कहना है कि we request that the EPA, कि जो ईपीए है वो प्रूफ ऑफ वर्क के तौर पे जो माइनिंग, माइनिंग फैसिलिटी है उसको पहले से ज़्यादा जो उसके स्टेटस है उसको और ज़्यादा अच्छे से जो है जज करे, देखे कितना ज़्यादा इम्पैक्ट जो है crypto माइनिंग के जो है इन्वायरमेंट पे पड़ रही है। तो इस तरह की जो बातें यहाँ से निकल कर आ रही है, तो मुझे लगता है यहाँ पे सब कुछ क्लियर हो चुका है। तो बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स बात करें इस वाले न्यूज़ के ऊपर में, तो एड्रिसेन होरोविट्ज जो है इन्होंने लॉन्च की है क्या चीज़, तो A sixteen Z crypto research lab को। तो चलो फटाफट से देख लो, यहाँ पे पिक्चर में यहाँ पे दिखाया जा रहा है, तो इसके बारे में जो डिटेल्स है थोड़ी बहुत उसको देखते हैं। तो यहाँ पर देखो A sixteen Z also known as Andreessen Horowitz the venture capitalist capital company. तो फ्रेंड्स इसका कहना है कि इसको इस नाम से भी जाना जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे है कि इन्होंने जो है मिलियन जो है crypto रिलेटेड प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट कर रखा है और इन्होंने अनाउंस किया कि ये जो है अपना खुद का crypto रिसर्च लैब जो है उसे लॉन्च कर रहे हैं। अब यहाँ पे है कि this new initiative seeks to marry academic research with producing ideas and putting them into practice in startups organisation in which the company heavily invested. तो फ्रेंड्स कहना है कि पहले से भी ये जो है crypto रिलेटेड जो प्रोजेक्ट्स हैं उस पर इन्वेस्टमेंट करते आए हैं। अब जैसा कि इन्होंने खुद का अपना crypto रिसर्च लैब को सेटअप किया या लॉन्च कर रहे हैं, तो यहाँ पे इनका कहना है कि ये किस चीज़ की ध्यान देंगे, तो जो भी एकेडमिक की रिसर्च होगी, जो भी आइडिया आएंगे, इसको इस स्टार्टअप में जो है कि नए तरह के प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, ऑर्गेनाइजेशन जो इनको इन्होंने नया सेटअप किया है उस पर काफ़ी इंटरेस्टिंग वे में और काफ़ी ज़्यादा और इन्वेस्टमेंट अब पहले से भी ज़्यादा होने वाली है और इसको बड़े अच्छे से ये लोग काम जो है करने वाले हैं। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स अब बात करें हम लोग इस वाले न्यूज़ के ऊपर में, तो रिपोर्ट के मुताबिक जो जापानीज कार मेकर्स हैं टोयोटा और निसान, ये दोनों मेटावर्स में इंटर कर रहे हैं। इस तरह की जो है खबर निकल कर आ रही है मार्केट से। तो चलो फ्रेंड्स अब नीचे आते हैं, तो यहाँ पर देख लो दोनों के दोनों जो है जापानीज कार मेकर्स हैं, एक है निसान एक है टोयोटा, दोनों ही ब्रांड आप जानते हो। तो इन दोनों ने क्या बात की है, तो यहाँ पे इन्होंने अपने ऑपरेशंस को लॉन्च करने की बात की है मेटावर्स के अंदर में। अब यहाँ पे निसान के जो वर्चुअल शोरूम होंगे उसे होस्ट किया जा सकता है व्हीकल लॉन्चेज और अदर इवेंट्स के रिगार्डिंग में।
साथ ही साथ जो टोयोटा का वर्क प्लेस है उसे भी यूज किया जाएगा। यहाँ पे है होल्ड एम्प्लॉय मीटिंग्स, जो एम्प्लॉय की जो मीटिंग्स होती है ना उसको वर्चुअल वे में जो मेटावर्स में ये लोग कुछ इस तरह की अपनी काम को जो करेंगे, जैसे कि निशान का शोरूम वगैरह होस्ट होगा, व्हीकल लॉन्चेज और अदर इवेंट्स, और टोयोटा अपना जो मीटिंग है एम्प्लॉय का उसे अपना होल्ड करेगा कहाँ पे, तो मेटावर्स वगैरह के अंदर में। अब साथ ही साथ और भी बहुत सारी जो चीज़ें हैं यहाँ पे डिस्क्राइब की गई है, जिसे उतनी डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, बस इतना न्यूज़ है काफ़ी है। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स बात करें इस वाले न्यूज़ के ऊपर, तो जो गो क्रिप्टो है ये क्या सेलिब्रेट करता है, तो ये सेलिब्रेट करता है, ये जो आपको अजीब सा नाम दिख रहा है जो कि आप देख लो, इसमें क्या साइलेंट है क्या साइलेंट नहीं है ये गूगल करके पता चलेगा। तो चलो ये देख लो, इसको रैंक किया गया है सबसे ज़्यादा क्रिप्टो फ्रेंडली सिटी के तौर पे, जो कि कहाँ पे है, तो यूरोप के अंदर में। तो यूरोप के अंदर में ये एक सिटी है जिसका ये नाम है, जिसे आपको सबसे ज़्यादा क्रिप्टो फ्रेंडली जो है रैंक किया गया है। तो अब आते हैं इस रिपोर्ट के बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत देखो तो जो एडॉप्शन है क्रिप्टो एसेट्स का, जो कि बहुत सारे इंडिविजुअल और बिजनेसेज में बहुत तेज़ी से स्प्रेड हो रहे हैं पिछले कुछ वर्षों की अगर हम लोग बीते बात करें तो यहाँ पे है कि it is no longer uncommon to treat yourself to a delicious meal और buy yourself a new pair of sneakers and pay for it in crypto. तो यहाँ पे साफ तौर पे कहना है कि अब ये बहुत ज़्यादा जो है असाधारण सा बात हो चुका है, अपने आप को किसी डिलीशियस मील को बाई करना और उसकी पेमेंट को क्रिप्टो पेमेंट में, मतलब क्रिप्टो के जरिए पेमेंट करना, ये कोई बहुत मतलब मामूली सी बात हो चुकी है। इसको मतलब बहुत ज़्यादा ये कोई हाईलाइट करने वाली बात नहीं है, ये बहुत नॉर्मल सी बात हो चुकी है। अब यहाँ पे इसी तरह के और भी बहुत सारी चीज़ जो कि क्रिप्टो के बारे में किस तरह से इंक्रीज हुआ, कहाँ कहाँ कैसे कैसे क्या बात की गई है। तो अब हम लोग बात करेंगे यहाँ पे अगर इस जगह की बात करें जो कि इस जो कि सिटी है आपको यूरोप के अंदर में, जो कि काफ़ी ज़्यादा क्रिप्टो फ्रेंडली के तौर पे रैंक की गई है, मतलब एक नंबर पे मान लो। यहाँ पे बोला जा रहा है कि earn the number of one place at the most crypto friendly destination. तो इसको इसकी रैंकिंग क्यों की गई है, ये सबसे ज़्यादा क्रिप्टो फ्रेंडली है। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि ये जो डेस्टिनेशन है ये फ्रेंडली डेस्टिनेशन है जहाँ पे कम से कम एक सौ सैंतीस बिजनेसेज हैं और पाँच सौ चौरासी डिफरेंट लोकेशंस है जो कि क्या एक्सेप्ट कर रही है, तो पेमेंट एक्सेप्ट कर रही है जो कि डिजिटल कॉइन्स और टोकन्स में है। तो यहाँ पे समझ लो 584 ऐसे लोकेशंस है इस सिटी के अंदर में, ऐसे जगह है जहाँ पे आप डिजिटल कॉइन और टोकन क्रिप्टो करेंसी को पेमेंट के तौर पे यूज कर सकते हो। और 137 ऐसे बिजनेस हैं वहाँ के अंदर में जहाँ पे आप डिजिटल पेमेंट कर सकते हो। सॉरी, डिजिटल पेमेंट कहने का मतलब कि क्रिप्टो करेंसी को आप पेमेंट के तौर पे यूज कर सकते हो। तो इसलिए इसको जो है आपको एक नंबर पर रखा गया और सबसे ज़्यादा जो है क्रिप्टो फ्रेंडली सिटी के तौर पे बोला गया। साथ ही साथ इसको डिटेल से हम लोग बात करें तो बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं, जैसे यहाँ पे इतना सारा क्रिप्टो फ्रेंडली बार्स है, रेस्टोरेंट्स है, शॉप्स है, स्पॉट्स वेन्यूज है where crypto payments are accepted. और ये कहाँ के लिए बोला जा रहा है, तो यहाँ पे बोला जा रहा है स्लोवेनिया जो है उसके लिए बोला जा रहा है। तो इस तरह से फ्रेंड्स जो है दिखाया जा रहा है कि पिछले बीते चार वर्ष में Go crypto has gained the status of the fastest growing crypto payment network in the world. तो फ्रेंड्स गो जो crypto है ये आपको एक नेटवर्क है, पेमेंट नेटवर्क है, जो कि crypto पेमेंट नेटवर्क है, जो कि काफ़ी तेज़ी से बीते चार वर्ष चार वर्षों में ग्रो किया है और अभी के टाइम में 69 कंट्रीज वर्ल्ड वाइड के टाइम जो है, और यहाँ पे बहुत सी चीज़ें डिटेल्स दी गई जिसे अगर मैं बताना शुरू करूँ तो बहुत लंबा हो जाएगा। तो बस मैं इतना जानो कि ये सिटी जो है बाकी हर सिटी से काफ़ी आगे है crypto पेमेंट वो एक्सेप्ट करने में। यहाँ पे बहुत सारे बिजनेसेस भी है जो crypto पेमेंट ले रही है और बहुत सारे ऐसे लोकेशंस जहाँ पे आप crypto पेमेंट कर सकते हो और बहुत सारे डिटेल्स है इसमें, आप न्यूज़ पर सर्च करके जरूर से देख लेना अगर आपको इसके बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल में मन है जानने को या पढ़ने को। तो फ्रेंड्स बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स इस बार इस न्यूज़ के बारे में बात करें तो जो लताम है ये क्या बोला जा रहा है, तो ये हॉट बेड है अपॉर्चुनिटीज़ के लिए crypto कंपनीज को लेकर, और ये कहना है रिपल के द्वारा, मतलब रिपल के द्वारा ये बताया जा रहा है कि इसका ये मानना है। अब यहाँ पे है कि Ripple the crypto currency and payments company का ये मानना है, इन्होंने इशू किया है एक आर्टिकल जिसमें इन्होंने बोला कि बहुत सारी ऐसी अपॉर्चुनिटीज है cryptocurrency के लेकर जो कि लताम के लिए आती हैं। अब यहाँ पे LATAM brings for crypto companies as its regulated payments rail come to crypto. तो यहाँ पे कहने मतलब जो भी इनका रेगुलेटेड पेमेंट का सिस्टम वगैरह है शायद ये बहुत बेटर हो गया है, अच्छा होगा, जिस कारण से यहाँ पे cryptocurrencies को लेकर crypto market में बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी निकल कर आता है, ऐसा रिपल का मानना है। While the region faces some obstacle obstacles due to its economic traits and the dominance of centralised bank. तो यहाँ पे कहना है कि कुछ दिक्कतें भी है जो देखने को मिलती है इकोनॉमिक ट्रेड्स और सेंट्रलाइज्ड बैंक्स के वहाँ के जो डोमिनेंस है उसके अकॉर्डिंगली, बट इनका साफ तौर पे ये कहना है जो कि ऊपर में मैंने आपको बताया कि जो ये है आपको यहाँ पे crypto कंपनीज को लेकर बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी निकल कर आ रही है लताम के अंदर में, रिपल के द्वारा ये कहना है। तो फ्रेंड्स लगभग जो भी न्यूज़ थी अभी के टाइम में फिलहाल इतना ही, मैंने जितने इंपॉर्टेंट न्यूज़ लगे सबको मैंने कवर कर दिया। आई होप आपको ये वीडियो जरूर पसंद आई हो, तो प्लीज़ एक लाइक कर दो, सिर्फ कमेंट कर दो अगर कुछ अच्छा लगा हो, बोलना हो तो। साथ ही साथ चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट करो। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।